सब्सक्राइब करें Science With VS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर वीडियोस।
चलिए आइए देखते हैं ये वाला क्वेश्चन हमको क्या कहता है। In the given figure, sir ये आपको फिगर गिवन है, Triangle ABC is right angle at B. ये जो ट्राइंगल है ना, ये राइट एंगल आपको दिया है बी, मतलब बी का एंगल बी का वैल्यू आपको 90 डिग्री दिया है, ठीक है। And angle A is equal to 30 degree, angle A का वैल्यू आपको कितना दिया है सर, 30 डिग्री दिया है। If BC, BC देखिए BC आपको दिया है 6 centimetre, find AB and AC. AB और AC आपको वैल्यू निकालना है। सिंपल है सर, कुछ नहीं है। यहां राइट एंगल ट्राइंगल है तो आपको देख के ही पता लगा, लगा लेना चाहिए कि राइट एंगल ट्राइंगल का साइड्स और एंगल का रिलेशन कौन बताता है, ट्रिग्नोमेट्री बताता है। तो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज या ट्रिग्नोमेट्रिक क्वांटिटीज या ट्रिग्नोमेट्रिक Angle Values यहां यूज होंगी, ठीक है। हाँ तो चलिए यूज करते हैं ना। अगर आप मान लें कि ये आपका थीटा है, एंगल 30, angle A 30 डिग्री जो है वो आपका थीटा है, तो आपको क्या पता लगेगा कि थीटा के सामने वाला जो एंगल होता है वो क्या होता है सर, वो होता है परपेंडिकुलर, यानी कि आपको परपेंडिकुलर गिवन है, ठीक है ना सर। हाँ, और अगर राइट एंगल ट्राइंगल है तो इसके सामने वाला 90 डिग्री के सामने वाला आपको हाइपोटेनियस होता है, और थीटा के एडजेसेंट साइड, बगल वाला साइड या बचा हुआ साइड बोलिए, वो हमारा बेस हो जाता है। यानी कि आपको क्या परपेंडिकुलर गिवन है, हाइपोटेनियस और बेस का वैल्यू मांगा है सर। बहुत अच्छे सर। अब हमको पता है कि आ, साइन थीटा, देखिए सिंपल लिखते हैं, सॉल्यूशन पे आते हैं डायरेक्ट। क्या सॉल्यूशन क्या कहता है कि साइन या लेट मानते हैं, अभी हमने बताया ना कि ये एंगल आपका थीटा मान लेते हैं, तो लिख देते हैं let theta is equal to या angle A is equal to theta is equal to आपको कितना दिया है थीटा का वैल्यू 30 डिग्री भी गिवन है सर, ठीक है। हाँ, अब आपको पता है कि साइन थीटा क्या होता है सर, साइन थीटा का वैल्यू होता है sir perpendicular by hypotenuse. Pandit Badri Prasad हर हर बोले तो पंडित बाय हर होता है हमारा ये, यानी कि परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, ठीक है। हाँ सर, अब आप बोलिएगा सर साइन थीटा का वैल्यू हमको गिवन है, 30 डिग्री पुट करेंगे, साइन 30 का वैल्यू पता है, परपेंडिकुलर का वैल्यू पता है सर, हाइपोटेनियस का वैल्यू निकालना है, ये तो बहुत आसान हो गया सर, है ना। हाँ तो देखिए साइन 30 डिग्री यानी क्यों, क्योंकि थीटा का वैल्यू यहां ब्रैकेट में आप लिख दिया गिवन, क्योंकि थीटा का वैल्यू हम लोगों ने साइन मतलब 30 डिग्री पुट किया। परपेंडिकुलर सर क्या है, यहीं पे लिखते हैं, यहीं पे लिखते हैं आपका परपेंडिकुलर क्या है, BC है ना, हाइपोटेनियस क्या है, AC, ठीक है। हाँ, ये आपका वन नंबर चल रहा है, वन नंबर जो हम लोगों को BC, oh sorry AB find करना है वही है, ठीक है, AB फाइंड करना है ना।
अच्छा नहीं सर, हम लोग AC निकालने लगे, ये नंबर टू है आपका, पहले नंबर टू ही बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, नंबर टू बना रहे हैं हम लोग, ठीक है। हाँ, sine thirty degree is equal to, अब देखिए BC, BC का वैल्यू दिया है क्या, BC का वैल्यू ही तो आपको दिया है सिक्स सर, AC का वैल्यू ही तो हमको फाइंड करना है सर। यहां देखिए नंबर टू में AC, ठीक है, ये मैंने साइन थीटा यूज कर लिया ना, इसीलिए बोल रहे थे, है ना। अगर आप कॉस थीटा भी यूज करते या टेन थीटा यूज करते तो निकल जाता है ना। हाँ, देखते हैं कैसे होता है। अब देखिए sine thirty degree, sine thirty degree आपको कितना दिया है सर, हाफ दिया है, ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अब ये ऊपर में आपका ए, सिक्स है और नीचे में क्या है सर, AC है। आप क्या कर दीजिएगा सर, AC का वैल्यू निकालने के लिए एक वेरिएबल है तो इक्वेट, ओ सॉरी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, है ना। ये AC इंटू वन हो जाएगा आपका क्या सर, क्या हो जाएगा, AC हो जाएगा, है ना। टू इंटू सिक्स हो जाएगा आपका सिक्स इंटू टू, है ना। हाँ मतलब two into six, six into two same ही चीज है, है ना। हाँ, therefore AC is equal to आ जाएगा आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर। सेंटीमीटर लिखना मत भूलें सर, क्योंकि बहुत अच्छा रहेगा, आपका मार्क्स नहीं काटेगा, ठीक है, काटेंगे, है ना। हाँ, तो देखिए AC is equal to twelve centimetre आपका आंसर आ गया। नंबर वन बनाते हैं। अब देखिए, अब तो सर ये बहुत आसान कर दिया आप सर कि हाइपोटेनियस है ना सर, AC, हाइपोटेनियस आपका बारह सेंटीमीटर आ गया, परपेंडिकुलर पता है आपको, बेस निकालना है, ये आप पाइथागोरस थ्योरम से भी निकाल सकते हैं, लेकिन हम उससे क्यों निकालें सर, हमारे पास आसान तरीका अब है तो, है ना। अब आप देखिएगा कि हम लोगों ने क्या निकाला, हम लोगों ने निकाला साइन थीटा से क्या, साइन थीटा से निकाला पर हाइपोटेनियस। अब बेस निकालना है तो कॉस थीटा में तो बेस आता है ना, पंडित बद्री सेकेंडली हमारा आ जाता है बेस, तो cos theta is equal to क्या, बेस बाय हर हर बोल, बेस बाय हर मतलब base by hypotenuse is equal to base क्या है हमारा ए बी, जो कि हमको यहाँ पे निकालने बोला है, ठीक है, ए बी है सर, ये ए और बी है, है ना। और एच क्या है सर, एच है हमारा ए सी, जो अभी अभी हम लोगों ने निकाला है। सिंपल है, है ना। हाँ, आप टेन थीटा से भी निकाल सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। थीटा का वैल्यू यहाँ हमको कितना दिया है, थीटा का वैल्यू दिया है क्या, थर्टी डिग्री, तो cos thirty degree is equal to A B, A B जो हमको निकालना है बाय ए सी, जो कि हमको बारह दिया है, ठीक है ना सर। हाँ सर, कोई दिक्कत नहीं सर, बिल्कुल दिक्कत नहीं हो रहा है। अब कॉस थर्टी डिग्री का वैल्यू क्या है, कॉस थर्टी डिग्री है sir root three by two is equal to A B by twelve है सर। अब ये ट्वेल्व इधर डिवाइड में, इधर जाके मल्टीप्लाई में, यानी कि A B is equal to, ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो twelve root three by two, two one जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, है ना sir. Therefore A B is equal to क्या आ गया, सिक्स रूट थ्री आपका आंसर आ गया, ठीक है ना सर। हाँ सर, बहुत आसान था। और ये हम लोगों ने किसका आंसर निकाला, वन का, पहले टू का निकाला फिर वन का निकाला। चलिए आगे बढ़ते हैं।